दोस्तों, अगर आपके pm kisan बेनिफिशरी स्टेटस में सब कुछ सही है, लेकिन फिर भी आपको pm kisan सम्मान निधि योजना की सोलहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला है, तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको इस प्रॉब्लम का पूरा सोल्यूशन बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर एक pm kisan का बेनिफिशरी स्टेटस देख सकते हैं और इस स्टेटस में एलिजिबिलिटी स्टेटस के नीचे वाले तीनों ऑप्शन के सामने हरा टिक और यस लिखा हुआ शो कर रहा है, यानी कि दोस्तों इस किसान के स्टेटस में कोई भी गलती नहीं है और इस किसान को pm kisan सम्मान निधि योजना की सभी किस्तों का पैसा मिलना चाहिए। दोस्तों, जैसा कि आपने ऊपर वाले स्टेटस में देखा था कि वहां पर तीनों ऑप्शन के सामने हरा टिक और यस लिखा हुआ शो कर रहा था और इस किसान के स्टेटस में कोई भी कमी नहीं थी। लेकिन दोस्तों आप यहां पर लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट डिटेल्स वाले ऑप्शन को देख सकते हैं और हमने यहां पर सोलहवीं किस्त को सेलेक्ट किया है। दोस्तों, जब हम यहां पर सोलहवीं किस्त को सेलेक्ट करते हैं तो हमारे स्टेटस में यहाँ पर FTO processed के सामने लाल क्रॉस और नो लिखा हुआ शो करता है। दोस्तों, एफटीओ का मतलब होता है फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर। दोस्तों, आप एफटीओ से पता लगा सकते हैं कि आपकी किस्त का पैसा जारी किया गया है या नहीं। दोस्तों, अगर आपके स्टेटस में यहाँ पर FTO processed के सामने हरा टिक और यस लिखा हुआ शो कर रहा है तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि आपके पैसे को जारी कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों, अगर आपके स्टेटस में कुछ इस तरह से FTO processed के सामने लाल क्रॉस और नो लिखा हुआ शो कर रहा है तो दोस्तों इसका मतलब यह है कि आपकी pm kisan की सोलहवीं किस्त का पैसा जारी नहीं किया गया है। तो दोस्तों आपको अपना पीएफएमएस डाटा चेक करना होगा। दोस्तों पीएफएमएस डेटा को चेक करने के लिए आपको अपने फ़ोन के गूगल में पीएफएमएस टाइप करके सर्च करना है और जब आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर पहले नंबर पर पीएफएमएस की वेबसाइट आ जाएगी, जिस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है और आपके सामने पीएफएमएस पोर्टल का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इस वेबसाइट पर अभी कुछ अपडेट का काम किया गया है, जिस कारण ये वेबसाइट अभी अच्छे से काम नहीं कर रही है। इसलिए दोस्तों हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पुरानी वाली पीएफएमएस वेबसाइट की लिंक दे दी है, जिस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का एक पेज ओपन होगा, जहां पर आपको कैटेगरी वाले ऑप्शन में pm kisan को सेलेक्ट करना है और फिर डीबीटी स्टेटस में पेमेंट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और इंटर एप्लीकेशन आईडी वाले ऑप्शन में आपको यहाँ पर अपना pm kisan का रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है और यहाँ पर आपको नीचे वाले कैप्चा को देखकर लिखना है। और उसके बाद दोस्तों आपको नीचे सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद दोस्तों आपके सामने पेमेंट डिटेल्स का एक नया पेज ओपन होगा, जहां पर अगर आपकी किस्त आई होगी तो वो यहां पर शो करने लगेगी। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर इस किसान की तेरहवीं किस्त आई है और इस किसान को तेरहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये दिए गए हैं।
दोस्तों, अगर आपके स्टेटस में यहाँ पर सोलहवीं किस्त शो करने लगी है तो आपको जल्द ही pm kisan की सोलहवीं किस्त का पैसा मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों, अगर आपके सर्च करने के बाद यहाँ पर रिकॉर्ड नॉट फाउंड लिखा हुआ शो कर रहा है तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि आपकी pm kisan की सोलहवीं किस्त का पैसा जारी नहीं किया गया है। दोस्तों, अगर आपके स्टेटस में सब कुछ सही है लेकिन फिर भी आपको pm kisan की सोलहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला है तो दोस्तों इसका कारण ये हो सकता है कि अगर आपने अपने स्टेटस में जल्द ही किसी ऑप्शन को सही कराया होगा, क्योंकि दोस्तों जब pm kisan की अगली किस्त आने वाली होती है तो जिन किसानों के स्टेटस में सब कुछ सही होता है उन किसानों की लिस्ट पहले बन जाती है। और अगर आपने किस्त आने से एक दो दिन पहले अपने स्टेटस में किसी ऑप्शन को सही कराया होगा तो आपका नाम उस लिस्ट में जोड़ा नहीं गया होगा, जिस कारण आपको pm kisan की सोलहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला है। लेकिन दोस्तों, अगर आपने अपने स्टेटस में जल्द ही किसी ऑप्शन को सही नहीं कराया है लेकिन फिर भी आपको pm kisan की सोलहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला है तो दोस्तों आपको अपने pm kisan के बेनिफिशरी स्टेटस के एक प्रिंट को निकलवाना है और फिर आपको उस प्रिंट को लेकर अपने ब्लॉक के pm kisan कार्यालय में जाना है और वहां पर जाकर आपको अपने स्टेटस को दिखाना है, जिसके बाद आपके ब्लॉक के pm kisan कार्यालय के अधिकारी आपके समस्या का निवारण करेंगे। या फिर दोस्तों आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं।